गाईज साल 2030 में Tata Motors Company के लिए काफी अच्छा रहाती हूँ कि Company ने अपनी अच्छी ची नई गाडियों को अपडेट किया है और मार्केट में लांच भी किया है अब 2024 के अंदर में भी नई गाडियों को लांच कनने के लिए कमपनी ने कमर कसली है तो गाईज आज हम आपको बताएंगे 7 ऐसी गाडियों के बारे में जिनकी कंफरमेशन तो बिल्कुल है 2024 में आने की तो गाईज चली सुरू करते हैं इस वीडियो को आज हम बताएंगे इन गाडियों के बारे में हेलो गाईज मेरा नाम है आरजे सर्मा टेक टीचर चैनल में आपका स्वागत है तो गाईज चली सुरू करते हैं गाईज नमबर वन टाटा हैरियर टाटा हैरियर का इलेक्रिक मोडल भारत के अंदर लेट यानि 2024 या दिसंबर 2024 में लांच होने के संभावना है इस इलेक्रिकल गाड़ी की कीमत की बात करें तो लगभग 30 लाग से सुरू हो सकती है वही हम दूसरे नमबर की बात करें तो टाटा नेक्सन डार्क है हाली में कमपनी ने भारत की अंदर टाटा नेक्सन का फेसलिफ्ट मोडल लांच किया है जोकि ICE और इलेक्रिकल दोनों के लिए बड़ी हाँ है इस गारी का डार्क एडिसन भी भारत में लांच होगा इस डार्क एडिसन की कीमत की बात करें तो लगभग 11,30,000 से सुरू हो सकती है यहां guys हम तीसरे नमबर की बात करें तो टाटा अल्टरोज रेसर है गाईस टाटा अल्टरोज रेसर को पहली बार 2013 में अर्टो एकस्पो में सोकिस किया गया था यह गारी एकस्पोर्टियर वरजन है जो की रेगुलर टाटा अल्टरोज का है और इसकी कीमत की बात करें तो 10 लाग रुपए से सुरू हो सकती है वही 2024 में इस गारी के लॉंच भी कन्वाम है इसके लावा हम बात करें चौथे नंबर की तर्टा कर्व है भारत के अंदर Tata Motors Company की कर्व मिट 2024 में लॉंच हो सकती है इस गारी के अगर हम कीमत की बात करें 10 लाग पचार हजार से सुरू होनी की उम्मीद है भारत में यह गारी हुंड़ी, क्रेटा, टोयटा, हाई, राइडर, किया, सेल्टोस और मारूती, ग्रेंड, विटारों को कड़ी टकर देने वाली है अब हम बात कर लेते हैं पांच वे नमबर की जो की टाटा पंच फेसलिफ्ट है, बजट सेग्मेंट के अंदर ही कंपनी की पंच गारी सबसे ज़्यादा बिकती है यहां हम छटे नमबर की बात करें तो टाटा कर्व EV है, मार्च 2024 में टाटा कर्व का इलेक्रिक मॉडल भारत में लॉंच होने की उम्मीद है इस इलेक्रिक गारी की कीमत की बात करें तो लगभग 20 लाग से सुरो हो सकती है गारी में एडवांच ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम जैसे फीचर्स का ओफर दिया जाएगा और साथ ही 500 किलोमीटर से ज़्यादा क्लेम की रेज मिलेगी यहां हम गाईज साथवे नमबर की बात करें जो की टाटा पंच EV है जनवरी 2024 में टाटा पंच का इलेक्रिक मॉरल लॉंच किया जाएगा और यह साल 2024 की कंपनी की तरफ से सबसे पहले लॉंच होगा इसकी कीमत की लगभग 12 लाग से सुरुवात है तो गाईज हमारी बनाएगी वीडियो आपको कैसी लगी अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलेंगे अगली वीडियो के लिए तब तक धन्यवाद और वंदे मात्रम